संसद के शीतकालीन सत्र में सरकार को कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi कई मुद्दों पर घेर रहे हैं। पिछले दिनों उन्होंने लखीमपुर खीरी मामले में Ajay Mishra Teni को गृह राज्य मंत्री पद से हटाने की मांग की थी। साथ ही सोमवार को Rahul Gandhi ने लद्दाख को राज्य का दर्जा देने के लिए मुद्दे पर चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव पेश किया। इसके साथ ही Rahul Gandhi ने सदन न चलाने के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया। क्या कहा राहुल ने, देखिए रिपोर्ट। कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi संसद से लेकर सड़क और सोशल मीडिया तक हर मंच से केंद्र सरकार को घेरने का काम कर रहे हैं। सोमवार को Rahul Gandhi ने लोकसभा में लद्दाख को राज्य के दर्जे और संविधान की छठी अनुसूची में शामिल करने के मुद्दे पर चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव पेश किया। केरल के वायनाड से सांसद Rahul Gandhi ने सदन की कार्यवाही स्थगित करने के लिए एक प्रस्ताव पेश करने की अनुमति देने का नोटिस दिया। अपने नोटिस में Rahul Gandhi ने कहा कि वो लेह एपेक्स बॉडी और Kargil Democratic Alliance के सदस्यों सहित हितधारकों के साथ एक समिति गठित करने के मामले पर चर्चा करना चाहते हैं ताकि उनकी मांगों पर विचार किया जा सके। Rahul Gandhi ने कहा कि लद्दाख को अलग राज्य का दर्जा दिए जाने को लेकर स्थानीय लोगों में चिंता बढ़ गई है, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश के कई प्रमुख नेताओं ने हाल ही में अपनी मांग के लिए बड़े पैमाने पर आंदोलन करने का आह्वान किया है। इसके अलावा Rahul Gandhi ने कहा कि सदन चलाना विपक्ष की नहीं, सरकार की जिम्मेदारी होती है। सदन नहीं चलने देने के विपक्ष को जिम्मेदार ठहराने के सरकार के आरोप पर जवाब देते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि हमें सदन में मुद्दों को नहीं उठाने दिया जा रहा है। संसद भवन परिसर में पत्रकारों से बात करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि हम चाहते हैं कि सरकार गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra Teni को हटाए और लखीमपुर खीरी मामले पर सदन में चर्चा कराए, लेकिन सरकार करने नहीं दे रही है। उन्होंने कहा कि हम लद्दाख का मामला उठाना चाहते हैं, लेकिन सरकार उठाने नहीं दे रही। सरकार किसानों के मुद्दे पर राज्यसभा सांसदों के निलंबन पर चर्चा नहीं करने देती और फिर हम पर आरोप लगाती है कि हम सदन नहीं चलाने दे रहे। उन्होंने कहा कि सरकार की जिम्मेदारी सदन को चलाने के साथ साथ सही तरीके से चर्चा कराने की भी होती है। वहीं यूपी में फोन टैपिंग मामले पर प्रतिक्रिया देते हुए राहुल ने कहा कि पेगासस मामले में भी सदन में सरकार ने चर्चा नहीं होने दी। उन्होंने आरोप लगाया कि लोकतंत्र पर हमला हो रहा है और लगातार हो रहा है, जिसके खिलाफ हम लड़ रहे हैं। db live ki report.